इस मौसम में nasal blockage होना यानी नाक बंद हो जाना एक बहुत आम समस्या होती है। ऐसे में बहुत ही आसानी से दो घरेलू चीज़ें अपना करके आप अपनी नाक को तुरंत खोल सकते हैं। तो पहला काम आपको क्या करना है, आइए जानते हैं। नमस्ते, मैं हूं acharyapratishtha। Nasal blockage को घर पर ही हैंडल कैसे करेंगे? सबसे पहली चीज़, अगर आपकी नाक बंद है तो आप स्टीम लेंगे। और कैसी स्टीम लेनी है आपको? आप स्टीम लेंगे अजवाइन के पानी की, यानी जो पानी उबालेंगे स्टीम लेने के लिए उसके अंदर एक चम्मच अजवाइन डाल दीजिए। जब ये पानी उबल जाए तो अपने चेहरे को कवर करके उसे पूरा डीप स्मेल करना, छोड़ देना, यानी नाक से ही सांस लेना है, नाक से ही सांस छोड़ना है, पहला काम। जब स्टीम ले लें, आप दिन में दो से तीन बार स्टीम ले सकते हैं, लेकिन उससे अधिक मत लीजिए। अति सर्वत्र वर्जित, excess of everything is wrong. Steam जब रात्रि में लें, यानी एक बार सुबह ले लीजिए, एक बार मध्य दिन में, मीडियम, अ, दिन के बीच में ले लीजिए और एक बार रात्रि में लीजिए सोने से पहले। जब रात्रि में सोने से पहले स्टीम लेंगे तो स्टीम लेने के बाद कमर के बल लेट जाइए और दोनों नॉस्ट्रल्स में एक एक बूंद गाय का शुद्ध देसी घी डालिए। आपकी नाक एकदम खुल जाएगी, पूरे ट्रैक को क्लियर कर देगा, नाक खुल जाएगी। ये काम आप प्रतिदिन कर सकते हैं जब तक आपकी नाक पूरी तरह से ठीक नहीं हो जाती। दूसरा एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट काम है जो आप कर सकते हैं, जब भी आपका जो भी नॉस्ट्रल क्लोज्ड है, जो भी नॉस्ट्रल ब्लॉक्ड है, यानी हमें थोड़ा सा ध्यान देना है, अगर हमारा राइट नॉस्ट्रल ब्लॉक्ड है तो लेफ्ट करवट से लेट जाएंगे। ध्यान से समझिए इस चीज़ को। अगर राइट नॉस्ट्रल ब्लॉक्ड है तो लेफ्ट करवट से लेट जाएंगे, थोड़ी देर बाद आपका राइट नॉस्ट्रल खुल जाएगा। अगर आपका लेफ्ट नॉस्ट्रल ब्लॉक्ड है तो राइट करवट से लेट जाएंगे and within few minutes आपका लेफ्ट नॉस्ट्रल हंड्रेड परसेंट खुल जाएगा। है ना ये आसान सा काम? पर बस ये काम किताबों में मिलता नहीं है, इसीलिए तो गुरु के सानिध्य की आवश्यकता होती है। तो अब जब भी नाक बंद हो तो ये दो काम अपनाइए और बंद नाक को तुरंत से खोल लीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने प्रियजनों के साथ साझा ज़रूर करें, अपनी परेशानियां हमें भेजें। आप हमें अपना सेल्फी वीडियो बना करके at the rate acharyapratishtha ji Instagram के मैसेज पर भेज सकते हैं, इनबॉक्स पर, और हम उस वीडियो को लेकर के उसके साथ सॉल्यूशन वीडियो बना करके सबका लाभ होगा उससे। अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न है हमें ज़रूर भेजिए। स्वस्थ रहें, आनंदित रहें।